दोस्तों MS Word में Watermark बहुत important feature है आप मेंसे काफी सारे लोग कुछ ऐसे documents तयार करते होंगे जो internet पे upload करते होंगे या तो PDF में convert करते होंगे और वो documents कोई दूसरा copy ना कर ले या कोई और उनको use ना कर ले वो आपकी ही property रहे तो इसलिए वहाँ पर use किया जाता है Watermark का सब्सक्राइब का सब्सक्राइब करता हूं माइब गैडि स्मार्ट क्लास में और आजके इस वीडियो में सीखने वाले हैं कैसे आप MS Word में Watermark का इस्तमाल कर सकते हैं वो भी भेतरीन तरीके से वहाँ पर आप अपनी तस्वीर लगा सकते हैं या आपके टेक्स लिख सकते हैं तो यह वीडियो लास तक देखिए कि आपके बहुत काम आने वाला है तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं MS Word में मैंने यहाँ पर तीन पेज टाइप किये हैं और यह पेज मुझे किसी को PDF में कनवर्ट करके इबुक के तोर पर भेजने हैं अब ये इबुक कोई और इस्तमाल ना कर ले अपना नाम ना रख दे कि ये इबुक उनों ने तयार की है या इसको कोई कॉपी ना करे तो इसके लिए यहाँ पर एक निर्देश दे दिया जाता है यहाँ पर आप देखेंगे कि watermark लगाने के लिए यहाँ पर चार option दिये गए हैं दो option यहाँ पर confidential के लिए हैं और दो option यहाँ पर do not copy के लिए हैं जब आप इन में से कोई भी एक option सेलेक करते हैं तो आप देखेंगे do not copy का जो text है आपके page पर बहुत light color से display होने लग जाए तो आपका जाना होगा custom watermark में यहाँ पर इस पर क्लिक कीजिए और नीचे यहाँ पर custom watermark का option दिया गया है इस पर क्लिक कर दीजिए यहाँ पर आपको तीन option दिखाए देंगे पहला no watermark दूसरा picture watermark और तीसरा text watermark अब यहाँ पर text watermark में कई सारे option दिये गए हैं जैसे font size, font color, font, style, text क्या लिखना चाहते हैं आप और language भाषा कौन सी इस्तमाल करना चाहते हैं तो अगर आप Hindi में लिखना चाहते हैं तो यहाँ से हिंदी select कर लीजिए अगर आप English में लिखना चाहते हैं तो English select कर लीजिए अब यहाँ पर text type कीजिए जो आपको watermark में देना है तो जै साइज में यहाँ पर auto रखता हूं अगर आप चाहें तो आप कोई भी साइज रख सकते हैं लेकिन अगर आप auto रखेंगे तो watermark आपके page पर आपने आप सैट हो जाएगा अब यहाँ पर आता है color का number तो अगर आपके बास laser jet printer है तो आप जो gray scale color है उसी का इस्तमाल करें क्य आप देखेंगे कि सभी pages पर जो हमने watermark लगाया था my big guide वो आ गया है इसी तरीके से आप picture watermark का भी इस्तमाल कर सकते हैं आप दुबारा से watermark में जाएए यहाँ से custom watermark को select कीजिए और यहाँ पर आप चले जाएए picture watermark पर यहाँ भी आप scale auto ही रखें इसके बाद यहाँ से आप picture को select करें देखें यहाँ पर मैंने my big guide का logo लिया है आप अपना photo भी ले सकते हैं बस इसको आप select कीजिए और यहाँ से insert कर दीजिए तो अब यहाँ पर आप देखेंगे यह जो path है जहाँ पर मेरी file save थी वो यहाँ पर आ गया है इसके बाद यहाँ पर आपको एक washout का बहुत हलका कर देगा ताकि वो printout में बहुत light color की नचरा है आपके text को cover ना करें और यहाँ से scale auto lay ही लेंगे इसको यहाँ से apply कीजिए और ok कर दीजिए तो आप देखेंगे जो picture watermark है वो आपके page पर कुछ इस तरीके से दिखाए देगा अगर आप चाहते हैं इसे थोड़ यह आपके text को cover कर ले तो अगर आप washout का इस्तिमाल करेंगे तो ज़्यादा बहतर रहेगा अगर आप चाहते हैं watermark को हटाना तो बस आपको remove पर जाना है तो यह watermark सभी pages से हट जाएगा तो इस तरीके से आप watermark का इस्तिमाल कर सकते हैं अपनी file या किसी page को secure करने के लिए और यह बताने के लिए कि वो page आपने बनाया है वो आपकी property है आचाहे दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को जोलू subscribe करें और bell icon को दबाना ना भूले और हमारी website www.mybigguy.com देगना ना भूले क्योंकि हमेशा आपके लिए वीडियो लेकर आते रहेंगे बहुत बहुत धन्यवाद